Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन आपके सामने और है यूनिट वन से, जैसे आपके सामने कुछ क्वेश्चन है। नंबर ऑफ बॉयज आपको गिवन है 400 एंड नंबर ऑफ गर्ल्स 100 है। तो आइए पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्या the following table gives height of the boys and the girls. तो बॉयज और गर्ल्स के यहाँ पर हाइट के ऊपर डिस्कशन है, जिसमें कि आपके बॉयज की बात करें तो 400 बॉयज हैं और इनकी एवरेज, इन 400 बॉयज की एवरेज हाइट है 68 इंचेस और इनका वेरिएंस आपके पास में 9 है। अब आपके मन में क्वेश्चन आया होगा सर एवरेज तो ठीक है, वेरिएंस क्या है? बच्चे आप, मैं फिर से कह रहा हूं कि आपके पास में यूनिट वन में तीन फोल्डर है। पहले फोल्डर में ये मेंशन है कि भैया इसमें आपका यूनिट वन में कंटेंट क्या क्या है। दूसरे फोल्डर में ये चीजें जो कंटेंट जो टॉपिक्स हैं उनको वीडियोस हैं सीक्वेंस वाइज पार्ट वाइज, और थर्ड में पीवाई क्यू है। हम थर्ड फोल्डर पर हैं पीवाई क्यू पे, तो पहले आप दोनों को कवर करेंगे तभी थर्ड आपको बहुत बेटर समझ में आएगा। क्लियर है? नहीं तो आपको थर्ड में सीधा थर्ड में जाओगे तो एक तरीके से आपका रट्टा लगेगा। आइए बच्चे, तो वेरिएंस क्या होता है बेसिकली और स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे। ये ऑलरेडी डिस्कशन मैं बहुत डिटेल में लेके चला हूं वेरिएंस एंड स्टैंडर्ड डेविएशन के ऊपर। तो बच्चे सबसे पहले आपसे क्या पूछ रहा है, standard deviation of the height of the boys and girls taken together. तो इसको हम बोलते हैं कंबाइंड। कंबाइंड मीन तो आपने समझा था क्या होता है, आपको याद होगा कंबाइंड मीन का टॉपिक। कंबाइंड मीन, इस टॉपिक को याद है आपको, जिसमें हम इसको लिखते थे one two equals to N one into mean first का plus N two into mean second का upon N one plus N two. ये कंबाइंड मीन था, लेकिन आज की क्लासेस में हम क्या पढ़ रहे हैं, combined standard deviation. तो आइए इसका फॉर्मूला लिखिए पहले आप, combined standard deviation. तो बेटा combined standard deviation का फॉर्मूला आपके सामने रहेगा। हाँ जी देखेंगे, standard deviation one two equals to, hello आवाज आ रही है बच्चों? हेलो।
हाँ जी देखेंगे जरा, तो under root N one into standard deviation one का square plus N two into standard deviation two का square upon N one plus N two. Clear है बच्चे? And plus N one into N two upon N one plus N two and X mean first minus mean two का स्क्वायर। तो ये बेसिकली बच्चे पूरा का पूरा कंप्लीट फॉर्मूला है combined standard deviation का। तो कई बार छोटे क्वेश्चन होते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चंस होते हैं जिसको आप इजीली आप सॉल्व, क्लियर है? तो ये आपके पास में Combined standard deviation का फॉर्मूला है। अब आप कहेंगे सर ये स्टैंडर्ड डेविएशन कहां से आ गया आपके पास में, क्योंकि यहां तो आपके पास में वेरिएंस है। तो एक बात ध्यान रखना, स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकालते हैं आप, उस बात को समझिए। तो स्टैंडर्ड डेविएशन मैं लिख देता हूं यहां पर, स्टैंडर्ड डेविएशन वेरिएंस के ऊपर आप रूट कर दें, बस ये वेरिएंस के ऊपर रूट कर देंगे तो स्टैंडर्ड डेविएशन आ जाएगा, और वेरिएंस के ऊपर अगर आप रूट कर देंगे तो स्टैंडर्ड डेविएशन आ जाएगा। क्लियर है बच्चे? तो आप एक बात हमेशा ध्यान रखना कि वेरिएंस के ऊपर रूट कर देने से स्टैंडर्ड डेविएशन आ जाता है, जो स्टैंडर्ड डेविएशन का स्क्वायर कर देने से वेरिएंस आ जाता है। तो इस फॉर्मूले को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, मैं ये चीजें यहां लिख दूं, क्या, variance equals to standard deviation, standard deviation equals to variance के ऊपर रूट। यहां से एक बात और समझ में आती है, variance equals to standard deviation का स्क्वायर। क्लियर है? तो इस फॉर्मूले को आप इस तरीके से लिख सकते हैं, दो तरीके से हो सकता है, कैसे भी कर लो बच्चे, आपकी इच्छा। एन वन स्टैंडर्ड डेविएशन का स्क्वायर क्या होता है, variance plus N two standard deviation का स्क्वायर क्या होता है, variance two upon N one plus N two and plus N one into N two upon N one plus N two का whole square, mean first minus mean two का स्क्वायर। क्लियर है बच्चे? तो आप इसको ये भी बोल सकते हैं फॉर्मूले को। तो वेरिएंस से भी आपका Combined standard deviation निकल सकता है, स्टैंडर्ड डेविएशन से भी निकल सकता है, आपकी इच्छा आप कैसे निकालना चाहते हैं। तो आइए कुछ सॉल्व करते हैं हम, स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल रहे हैं कंबाइंड।
तो आपके पास में क्या है, यहाँ पर क्वेश्चन में क्या गिवन है आपका, वेरिएंस गिवन है, तो वेरिएंस वाला ले लीजिए आप। तो आपके पास में वेरिएंस का फॉर्मूला क्या है आपके पास में एन वन, एन वन कितना है 400। क्या ये मत देखिए, बस फॉर्मूला याद कर लो, कैलकुलेट तो कैलकुलेटर ने करना है। एन वन क्या है आपका 400, वेरिएंस 1, क्योंकि वेरिएंस है तो वेरिएंस वाला, स्टैंडर्ड deviation होता है, स्टैंडर्ड deviation वाला फॉर्मूला लेता मैं। वेरिएंस मेरे पास में क्या है 9 into nine plus N two, N two मेरे पास में 100 एंड वेरिएंस 2 मेरे पास में है 4, अपॉन में मेरे पास में N one plus N two, तो 500। आगे सॉल्व करते हैं, plus N one into four hundred into hundred upon four hundred plus hundred का square N mean one minus mean two. तो मीन क्या है हमारे पास में फर्स्ट का एवरेज क्या है 68 इंचेस माइनस 100। क्लियर है बच्चे ये? तो स्टैंडर्ड deviation 1 और 2 इक्वल्स टू सॉल्व करेंगे इसको आप, तो आपके पास में 100 कॉमन है, कट जाएगा, फिर भी बता देता हूँ मैं आपको, चार नहीं छत्तीस सौ प्लस चार सौ अपॉन पाँच सौ प्लस forty thousand upon five hundred का स्क्वायर, फाइव हंड्रेड का स्क्वायर मैं कर देता हूँ 25 और 5 का स्क्वायर 25, 100 का स्क्वायर 10,000 एंड 68 इसका स्क्वायर होगा एंड 68 माइनस हंड्रेड तो आपके पास में 70, 30, 32 का स्क्वायर। तो standard deviation 1 and 2 equals to, आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास में क्या आएगा 4000 एंड 0 कट गया आपके पास में, तो 8। क्लियर है बच्चे? क्योंकि आपके पास में ये 4000 डिवाइडेड बाय 5, तो आपके पास में 8 आ गया, प्लस यहाँ पर आपके पास में चार जीरो से ये चार जीरो कट गया, तो आपके पास में चार बटा पच्चीस और इंटू बत्तीस का स्क्वायर आ गया। तो 32 का स्क्वायर क्या होता है, आप वैसे डायरेक्ट शॉर्टकट भी आपके पास में 0 9 0 4 और 12, 4 2 10 और 1, 10 24, तो इंटू दस हजार चौबीस। आगे आप सॉल्व करेंगे इसको एक हजार चौबीस multiply by 4 and divided by 25, तो 8 plus 163.84 plus 8 and under root 13.10। तो ये आपके पास में <coughs> combined standard deviation का फॉर्मूला आपके पास में आया। अच्छा, 68 माइनस 65 है, यहाँ पर एक कैलकुलेशन मिस्टेक हुई है, जरा देखें यहाँ पे 68 माइनस 65 का स्क्वायर, तो ये आपके पास में आ गया यहाँ पर दो चार दो का स्क्वायर और यहाँ पे आपके पास में है 4 इंटू 4। सॉल्व करेंगे बच्चे, 16 divided by 25 under root 8 plus 0.64 and plus 8, 8 plus 0.64 and under root 2.93। Clear है बच्चे? तो ये आपका क्या है, combined standard deviation. और किसकी हाइट जो है, अब आपसे यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, whose height are more variable. Variable मतलब कि बॉयज की हाइट ज्यादा फ्लक्चुएट है या फिर गर्ल्स की हाइट ज्यादा फ्लक्चुएबल है। तो मोर वेरिएबल में आपका देखेंगे कि आपका वेरिएंस ज्यादा किसका है, तो वेरिएंस ज्यादा आपके पास में बॉयज का है, तो बॉयज की हाइट ज्यादा फ्लक्चुअल है। क्लियर है? तो आपको ये इससे पता लगता है वेरिएंस से भी स्टैंडर्ड deviation से, जो ज्यादा बड़ी वैल्यू होगी वो ज्यादा फ्लक्चुअल होगा। क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को?
हाँ जी, तो कैलकुलेशन से आपको डरना नहीं है क्योंकि आपको एग्जाम में कैलकुलेटर अलाउ है, ठीक है। तो इजीली आप इसको कर सकते हैं, eight plus one point double four and solve करेंगे तो plus eight and root three point zero seven two, ये combined standard deviation है। बस एक जगह पर यहाँ वैल्यू पुट करने में गलती हुई थी, 68 एंड 65 है। क्लियर है? तो दोनों क्वेश्चनों का आंसर हो गया। तो पी वाई क्यू आप लोगों को देखो कहां से हमने स्टार्ट किया था पी वाई क्यू के अंदर, ये देखिए सारे 2022 के, 2021 के, 19 के, 18 के सारे यूनिट वन से रिलेटेड क्वेश्चन कैसे कैसे एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं वो करवा दिए गए हैं आपको। इसी भी पर आप आगे कंटिन्यू प्रैक्टिस कर सकते हैं।